नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो सेगमेंट में हम बात करेंगे UPSC के जो दस फीसदी रिजर्वेशन सरकार ने यहाँ पे देने की बात कही थी, उसमें UPSC ने आज ही एक नोटिस जारी की है। एक आर्थिक आधार पर जो लोग पिछड़े हैं उनको लेकर एक नोटिस जारी की है कि वो किस तरह से एक डेट जारी की है, एक डेट जारी की है जिसमें बताया गया है कि इस डेट के पैसे पहले पहले वो अपनी जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सबमिट कर दें ताकि उन्हें जो रिजर्वेशन का फ़ायदा मिल सके, दस फीसदी रिजर्वेशन का फ़ायदा मिल सके। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे। दोस्तों, हम बाकायदा यहाँ पर द इंडियन एक्सप्रेस की वेबसाइट पर हैं, यहाँ पर इसका जिक्र किया गया है। तो दोस्तों, सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात बता दूँ कि जिन लोगों ने अभी फॉर्म नहीं भरा है तो UPSC की जो फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो 18 मार्च है और 18 मार्च से पहले पहले अपना फॉर्म भर दें। अब चूँकि डेट तो बहुत पहले 19 फरवरी को इसकी नोटिफिकेशन जारी कर दी गई थी, तो अब जबकि ये नोटिफिकेशन 19 फरवरी को जारी कर दी गई थी, जो जो लोग अब फॉर्म भरेंगे उन्हें अपना मनचाहा सेंटर नहीं मिल सकता है। तो दोस्तों, मनचाहा सेंटर तो नहीं मिलेगा, फिर भी अगर आपने फॉर्म अभी नहीं भरा है तो आप इसका फॉर्म भर दें। तो दोस्तों, बात यहाँ पे ये है कि EWS कैंडिडेट के लिए, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए, जनरल कैटेगरी में जो लोग आते हैं उनके लिए सरकार ने 1 अगस्त 2019 से पहले पहले अपने इस बेनिफिट को अगर उठाना चाहते हैं तो 1 अगस्त 2019 से पहले पहले अपना फॉर्म यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता है वो यहाँ पे ले आके सबमिट कर दे। तो दोस्तों, 1 अगस्त 2000 हम देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए UPSC Exam लेटेस्ट यहाँ पे EWS रिजर्वेशन के लिए आई है। यहाँ पे आगे लिखा है दोस्तों, the UPSC has also asked candidate who belong to newly introduced economically weaker section reservation quota to be ready to be ready with the EWS certificate by August 1st 2002 avail this benefit. दोस्तों, 1 अगस्त 2019 से पहले पहले, 1 अगस्त 2019 से पहले पहले आप इसकी जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सबमिट कर दें ताकि आपको इसका बेनिफिट मिले। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या क्या लिखा है, किस तरह से आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, आगे देखते हैं यहाँ पे क्या क्या लिखा है। दोस्तों, आगे देखिए आप यहाँ पे लिखा है UPSC civil service exam 2019, the union service service public service commission, the public service commission asks to candidates belonging to the newly introduced economically weaker sections EWS reservation quota to be ready. वही बातें कही गई, सर्टिफिकेट बाई एक अगस्त 2019 से पहले इसका सर्टिफिकेट आप इसे बनवा के यहाँ पे सबमिट कर दें ताकि इसका फ़ायदा आपको मिल सके। Moreover the commission has asked the civil service exam aspirant to fill part second form available on the official website upsc.gov.in and upsc.online.nic.in पर। मतलब उस वेबसाइट पे आप जाकर जो भी सेकंड पार्ट का रजिस्ट्रेशन है दोस्तों, एक बार ये जो फॉर्म जो प्रोसेस है उसे बताने से पहले मैं आपको बता दूं, UPSC का जब आप फॉर्म भरते हैं तो उसमें क्या होता है कि दो स्टेप में फॉर्म भरना होता है। पहला स्टेप क्या है आपको मैं बता दूं, यहाँ पे पहला स्टेप क्या होता है, फर्स्ट स्टेप में आपको नॉर्मल बेसिक यहाँ पे जानकारी दी देने को होती है और दूसरे स्टेप में यहाँ पे आपको फाइनली आपके फ़ोटोज़ वगैरह लगाने होते हैं। तो दोस्तों जो लोग इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में आते हैं उन्हें सेकेंड स्टेप में वहाँ पे इस सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ने वाली है। और दोस्तों इसको अपडेट कर सकते हैं आप एक अगस्त 2019 से पहले पहले से आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आगे क्या प्रोसीजर यहाँ पे लिखा हुआ है। दोस्तों आगे यहाँ पे लिखा हुआ है, आ, आ, आगे लिखा हुआ है दोस्तों, देखते हैं हम आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे लिखा हुआ है UPSC हैज़ ऑन फरवरी, यहाँ पे हम सभी जानते हैं दोस्तों UPSC ने 19 फरवरी को इसकी नोटिफिकेशन जारी कर दी थी, 19 फरवरी को फॉर्म की, और आप उन्नीस फरवरी से इसकी नोटिफिकेशन देखते हैं। UPSC has on February 19 release the application form for civil service exam. The government has recently announced to the introduce 10% reservation in central and state government job and educational institute for the people belonging to EWS community. मतलब वही बातें कही गई हैं कि 19 फरवरी के नोटिफिकेशन के बाद से और जो जब से ये रिजर्वेशन जारी किया गया एक फरवरी के बाद की वैकेंसीज में, वहाँ पे 10% रिजर्वेशन देने की बात यहाँ पे सरकार ने की है और इसे दिया जा रहा है आर्थिक आधार पर जो लोग पिछड़े हैं और जिनकी आ, वो जो बेस रखा गया है जिनके जिनकी आय आठ लाख रुपया सालाना से कम हो रही हो। दोस्तों ये तो बातें यहाँ पे आगे की गई हैं। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे क्या क्या लिखा है अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे देखते हैं आप दोस्तों, यहाँ पे द देखिए सेकंड पार्ट में how to apply, यहाँ पे किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म के लिए और ये जो दस फीसदी कोटा है उसका फ़ायदा आप किस तरह से उठा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, हम बताने वाले हैं दोस्तों कि आप इसका फ़ायदा किस तरह से उठा सकते हैं, जो क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे इसके अंतर्गत। दोस्तों यहाँ पे देखते हैं आगे क्या है, इसका जिक्र किया गया। The registration is divided into two parts, मतलब पहले ही जो मैंने बताया दो पार्ट में डिवाइड है और इसकी लास्ट डेट दोस्तों आठ अट्ठारह मार्च है। यहाँ पे गलत मेंशन हुआ है थोड़ा सा, इसकी लास्ट डेट अट्ठारह मार्च शाम छः बजकर छः बजे तक आप इसके जो आवेदन है वो कर पाएंगे दोस्तों। इसके साथ साथ दोस्तों आप, अब मैं बता दूँ इसमें डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से लगने वाले हैं। दोस्तों डॉक्यूमेंट्स अगर आप दस फीसदी आरक्षण का फ़ायदा उठाना चाहते हैं, जो डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं आपको जो दस फीसदी आरक्षण का जो सर्टिफिकेट बनवाते समय जो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे वो, वो आपको पास दोस्तों यहाँ पे आपको अगर दस फीसदी आरक्षण की बात यहाँ पे कही जाती है तो दोस्तों उसके अंतर्गत यदि आप फॉर्म यहाँ पे जा, जाकर आप कोटे के अंतर्गत अगर आप सर्टिफिकेट बनवाना चाहते हैं तो, तो दोस्तों आपके पास यहाँ पे राशन कार्ड होना आवश्यक है। यहाँ पे आपको राशन कार्ड होना आवश्यक है। इसी तरीके से आपको दोस्तों जो है आपका यदि पैन कार्ड हो तो आवश्यक है, इसी के साथ वोटर कार्ड हो आवश्यक है। जो नॉर्मल आपके आइडेंटिटी कार्ड होते हैं वो यहाँ पे आवश्यक है, ताकि जब आप वहाँ पे सेंटर पे जाते हो बनवाने, किसी भी सत्यापित अधिकारी, किसी, किसी भी ऑथराइज्ड यहाँ पे ऑफिसर, गवर्नमेंट ने यहाँ पे क्लियर किया है किसी भी ऑथराइज्ड ऑफिसर से ये बन सकता है जो कि एसडीएम लेवल का हो, इस तरह के लेवल का जो भी ऑफिसर्स है वही इसे ऑथराइज्ड यहाँ पे बना सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह के ऑफिसर्स के बाद जब भी आप जाओ ये इस फॉर्म के लिए, तो आप इन जो भी इन दस्तावेज को आप लेकर जाएं, इन डॉक्यूमेंट्स को लेकर जाएं, ताकि आपको इसको बनवाने में ज़्यादा टाइम ना लगे। दोस्तों ये तो रही डॉक्यूमेंट्स की बात, आगे इसे आप कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, किससे कैसे आप UPSC के, के वेबसाइट पे यहाँ पे आ, लगाएंगे ताकि इसके, इसका फ़ायदा आप मिल, आपको मिल सके। दोस्तों यहाँ पे आप UPSC, जैसे मैंने पहले ही बताया, यहाँ पे मेंशन हो रखा है कि आप UPSC की वेबसाइट पे, ऑफिशियल वेबसाइट की UPSC पे जाएं और UPSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे यदि जब आप फॉर्म भरते हैं तो वहाँ पे आपको जब कैटेगरी आ रही है तो कैटेगरी में अब ये आ रहा है कि पहले तो जनरल कैटेगरी दे रहा है, उसके बाद OBC, SC, ST, उसी में एक कैटेगरी EWS की भी दे रही है। तो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के का भी एक कैटेगरी आपको मिल रहा है वहाँ पे। दोस्तों इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से यदि आप आते हैं तो आप उसे टिक करें तो आगे, आगे जो आपको सेगमेंट बनकर आ रहा है वो इस कुछ इस तरह से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपडेट करने के का आ रहा है। आगे यदि आप इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से हैं तो आप उसके डॉक्यूमेंट जो आप सर्टिफिकेट है वो आपके पास है तो आपको वो फिट करने पर आ रहा है। और सरकार ने पहले ही नोटिस जारी की, की है, अभी कल, कल ही ये अपडेट की इंडियन एक्सप्रेस में आप देख सकते हो कि कल ही ये नोटिस आई हुई है कि दोस्तों यहाँ पे अगर आप इसका लाभ उठाना चाहते हैं तो आप इस समय इसे जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसे सबमिट कर दें। तो दोस्तों ये तो रही सबमिट की बात। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि दस फीसदी कोटे की बात कर लेते हैं, उसके अंतर्गत एज और Attempt की जो बातें कही जा रही हैं क्या उसे मिलेगा या नहीं मिलेगा। दोस्तों एज और Attempt की जहां तक बातें कही जा रही हैं दोस्तों अभी तो वर्तमान में जो कंडीशन है वो यही है कि एज में यहाँ पे अभी कोई छूट नहीं मिली हुई है, ना ही Attempt में अभी कोई छूट मिली हुई है। तो दोस्तों बहुत से ऐसे संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है, एन जी ओज हैं जो ऐसा, ऐसा दावा कर रहे हैं कि वो यहाँ पे एज और Attempt में रिजर्वेशन जो नहीं दिया जा रहा है उन, उसको लेकर यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह की बातें सामने आ रही हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे एक अपडेट आपको और दे दूं मैं कि जो दस फीसदी कोटा यहाँ पे दस फीसदी आरक्षण यहाँ पे सरकार ने दिया है उसको लेकर यहाँ पे बातें सुप्रीम कोर्ट जाने की बात कही जा रही है। तो दोस्तों पहले तो दस फीसदी आरक्षण को लेकर जो चैलेंज करने की बात कही जा रही थी, सुप्रीम कोर्ट में जाने की बात कही जा रही थी, उसमें ये हो रहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने पहले ही बोल दिया था कि इस पर सुप्रीम कोर्ट कोई सुनवाई नहीं सुनेगा, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट इस पर कोई भी याचिका पर सुनवाई नहीं करेगा दोस्तों। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल ही में ये बोला है कि ये दस फीसदी आरक्षण पर यदि कोई याचिकाएं आती है तो उन पर सुनवाई सुप्रीम कोर्ट अट्ठाईस मार्च के आसपास यहाँ पे कर सकता है। तो दोस्तों ये दस फीसदी आरक्षण का को चैलेंज किया जा रहा है, आखिरकार ये दस फीसदी आरक्षण दिया क्यों जा रहा है, इसको लेकर इसको ना दिया जाए, इसको लेकर लोग याचिकाकर्ता यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट पहुंचे और अट्ठाईस मार्च को इसकी सुनवाई होनी। यहाँ पे आप अगर कल की न्यूज़ देखोगे तो आप वहाँ पे देख सकोगे कि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ यहाँ पे अट्ठाईस मार्च इसकी डेट डाली है, इस पर यहाँ पे सुनवाई दस फीसदी आरक्षण के अंतर्गत की जाएगी। तो दोस्तों ये तो रही सुनवाई की बात। आगे बढ़ते हैं दोस्तों एज और Attempt. दोस्तों बहुत से ऐसे संगठन हैं जो यहाँ पे एज और Attempt में अगर रिजर्वेशन नहीं दिया जा रहा है उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंचते हैं दोस्तों, पहुंचे हुए हैं दोस्तों। यहाँ पर एज और यहाँ पे जो जनरल कैटेगरी है उनकी एज लिमिट बत्तीस और Attempt यहाँ पे छः है। तो दोस्तों इसको मांग की जा रही है ओबीसी के बराबर कर दिया जाए। ओबीसी जैसा कि हम सभी जानते हैं ओबीसी की एज लिमिट अभी पैंतीस और उसके Attempt वो नौ है। तो दोस्तों इस Attempt जो बत्तीस यहाँ पे जो Attempt है बत्तीस है वो बत्तीस से बढ़ाकर यहाँ पे एज Attempt यहाँ पे पैंतीस कर दिया जाए और लिमिट जो है Attempt लिमिट जो है छः से आठ कर दी, सॉरी छः से नौ कर दी जाए। तो दोस्तों ये पैंतीस और नौ के बीच यहाँ पे मामला फंसा हुआ है, क्योंकि अभी के नोटिफिकेशन में तो इस तरह की बातें ये सेम बनी हुई है कि EWS कैंडिडेट को अभी ना एज में रिलैक्सेशन मिला है, ना या टाइम में रिलैक्सेशन मिला है। लेकिन यहाँ पे और खास बात यह है कि ये आर्थिक आधार वाला आरक्षण है, साफ साफ आर्थिक आधार, यहाँ पे आर्थिक शब्द भी यूज किया गया और इसमें आर्थिक आधार पर जो लोग पिछड़े हैं उन्हें फीस में भी छूट नहीं दी गई। आर्थिक रूप से आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों को यहाँ पे फीस में भी छूट नहीं दी गई। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पे जिस तरह से फीस में भी छूट नहीं है और यहाँ पे अटेंड में भी छूट नहीं है और यहाँ पे नंबर एज में भी छूट नहीं है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं इस रजिस्टर में खामियां मिल रही है। तो एन जी ओज कुछ एन जी ओज हैं जो ये चाह रही है कि यहाँ पे इसे सुप्रीम कोर्ट में इसे चैलेंज किया जाए। दोस्तों अब देखना दिलचस्प होगा यहाँ पे, जहाँ पे एक, एक और यहाँ पे रिजर्वेशन को लेकर चैलेंज किया जा रहा है कि जहाँ रिजर्वेशन दिया ही ना जाए, यहाँ पे एक और रिजर्वेशन ना दिया जाए। दूसरी ओर चैलेंज किया जा रहा है कि एज और अटेंड में इस रिजर्वेशन में कुछ खामियां हैं। तो दोस्तों एक, एक और यहाँ पे एक एन जी ओज, कुछ एन जी ओज यहाँ पे इसे सबमिट करने की याचिका दायर करने की सुप्रीम कोर्ट ने बात करी है कि इसे जो है इस खामियां को दूर किया जाए, एज और अटेम्प्ट और जो भी इनमें रिलैक्सेशन नहीं दिया गया उसे रिलैक्सेशन बत्तीस से पैंतीस किया जाए। वहीं दूसरी ओर यहाँ पे कहा जा रहा है कि इस रिजर्वेशन को यहाँ पे समाप्त किया जाए। अब देखना दिलचस्प होगा दोस्तों कि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे किस कहीं किसको यहाँ पे पॉजिटिव खबर मिलती है, उन लोगों को जो रिजर्वेशन खत्म करने की मांग कर रहे हैं या उन लोगों को जिन लोग यहाँ पे एज और रिटर्न में यहाँ पे बेनिफिट को और आगे इंप्लीमेंट करने की बात कह रहे हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप एक अगस्त, एक अगस्त 2019 से पहले इसका फॉर्म फिल कर, जो डॉक्यूमेंट्स है उसे सबमिट कर देंगे ताकि आपको जो प्रॉफिट यहाँ पे मिल सकेगा, जो भी एज सॉरी जो भी आपको दस फीसद आरक्षण का जो भी यहाँ पे आपको बेनिफिट है वो मिल सकेगा। दोस्तों UPSC ने ऑफिशियल ये यहाँ पे जारी किया है कि एक अगस्त 2019 से पहले आप इसे सबमिट कर दें। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये बातें समझ आई होंगी और।